नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। दोस्तों, कितनी बार ऐसा होता है कि जब नेगेटिविटी आपके घर में एंटर हो जाती है तो वो आपको जीने नहीं देती, आपके घर के धन पर अटैक करती है, आपके स्वास्थ्य के ऊपर अटैक करती है, आपके घर में तरह तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है। रोज कलह, रोज कलह, कोई भी वजह हो कलह आपको घेर लेगी। कितनी बार ऐसा लगेगा कि ऑल ऑफ सडन अभी तक तो सब कुछ अच्छा था और अचानक झगड़ा होने लग गया। मतलब कलह आपके घर को जबरदस्त रूप से घेर लेती है। ऐसी बीमारी आपके शरीर में लग जाएगी दोस्तों कि जिसका आपको कोई कोई उपाय ही नहीं मिलेगा। जिस बीमारी को आपको ऐसा लगेगा कि अब मैं इसको नहीं हटा पाऊंगा, मुझे क्या होता है पता नहीं चलता है। धीरे धीरे जैसे आपका शरीर गलने लग जाएगा, आपका दिमाग चलना बंद हो जाएगा, आप किसी भी काम में हाथ डालेंगे आप फेलियर होंगे। तो जब भी नेगेटिविटी आपको परेशान करती है तो उस नेगेटिविटी को घर से निकालना बहुत जरूरी है। जब नेगेटिविटी आपके घर से निकल जाएगी तो ऑटोमेटिकली घर में धन आने लग जाएगा, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने लग जाएगा। एक बहुत छोटा सा उपाय इसके लिए मैं आपको बताती हूँ। ये उपाय आप मंगलवार के दिन करें, शनिवार के दिन करें, अमावस्या के दिन करें, आपको रिजल्ट बेहतर नहीं दोस्तों, बहुत बहुत बेहतर देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, जो भी व्यक्ति ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति इसके ऊपर नेगेटिविटी है, कोई भी व्यक्ति ज्यादा अस्वस्थ रह रहा है, आपको ऐसा लगता है कोई नेगेटिविटी है, किसी का किया धरा है और ये व्यक्ति परेशान है, तो आप एक काम करें, आपके घर की झाड़ू संध्या समय उस व्यक्ति के ऊपर से सिर से पैर तक 7 बार उतारें। उतार करके जहां वो व्यक्ति सोता है उसके सिरहाने पर रख दे और उसको वहीं पर रखे रहने दें जब तक कि वो व्यक्ति ठीक ना हो जाए। बराबर। घर की झाड़ू जो भी पीड़ित व्यक्ति हो उसके सिरहाने पर आप रख सकते हैं। सेम क्रिया करनी है। यदि आपको ऐसा लगता है आपके घर का धन जा रहा है, आपके घर में लक्ष्मी नहीं आ रही है, झाड़ू को संध्या समय 7 बार तिजोरी के ऊपर से ऐसे आप गोल गोल घुमा दें, ऐसे ऐसे आप ऐसे उसको उतार रहे हैं, और उस झाड़ू को आपके मेन गेट के पास, दरवाजे के पास आप उसको रख दें।
नेगेटिविटी को भगा देगी और दूसरी कोई भी नेगेटिविटी को झाड़ू आपके घर के अंदर एंटर नहीं होने देगी। तिजोरी के ऊपर से उतार सकते हैं। पूरे घर में से भी आप झाड़ू को जहां उसका हैंडल है वहां से पकड़े, पूरे घर में झाड़ू को ऐसे घुमा लें और मेन दरवाजे के पास रख दें। बस इतना आपको करना है कि जब आप इस क्रिया को कर लेते हैं तो उसके बाद में झाड़ू को वहां से आप ना उठाएं, झाड़ू को वहां से आप ना हटाएं, ठीक है। दूसरा दोस्तों बताऊं कि जो भी पीड़ित व्यक्ति है उसका जूता ले लें। जूता लेकर के बाएं पैर का जूता लेना है आपको, बाएं पैर का, और उस व्यक्ति के ऊपर से संध्या समय 7 बार आप उतार लें ऊपर से नीचे तक, और उस जूते को दरवाजे के पास उल्टा करके रख दें, बराबर। जो भी पीड़ित व्यक्ति है जब तक ठीक नहीं होता है उस जूते को वहीं पर उल्टा करके रखा रहने दे। जो भी नेगेटिविटी उस व्यक्ति के ऊपर की गई होगी वो नेगेटिविटी, वो बुरी आत्मा अपना काम नहीं कर पाएगी जब तक जूता उल्टा रखा है आपके दरवाजे पर। सेम ऐसा ही काम आप अपने घर में भी कर सकते हैं। जो भी घर का मुखिया हो उसके बाएं पैर का जूता ले और पूरे घर में आप उसे घुमा दे, हर कमरे कमरे में घुमा दे और दरवाजे के बाहर, चौखट के बाहर उसे उल्टा करके रख दे और उसके ऊपर एक ईंट रख दे और उसे उल्टा करके वहीं पर रखा रहने दे। कोई भी व्यक्ति आपके ऊपर नेगेटिविटी नहीं छोड़ सकता, आपके परिवार के ऊपर कोई भी नेगेटिविटी काम नहीं करेगी जब तक घर के मुखिया का बाएं पैर का जूता उल्टा करके आपने अपने घर के दरवाजे पर ईंट से दबा करके रख दिया है। बहुत बढ़िया उपाय है दोस्तों, करने के लायक है। कैसे भी नेगेटिविटी हो, आप अपने घर के झाड़ू से भी इसको ठीक कर सकते हैं और आप अपने घर के जूते से भी इसको ठीक कर सकते हैं। और नेचुरली जब नेगेटिविटी आपके घर से निकल जाएगी तो आपका घर खुशियों से भर जाएगा, धन धान्य से भरेगा। बहुत अच्छा उपाय है। और दोस्तों आप सबको मैं सतर्क कर दूं कि हमारे चैनल में काफी फ्रॉड लोग घुस चुके हैं, काफी लेडीज ऐसी हैं जो Veena bhadoriya बन करके आपसे बात करती हैं, आपसे व्हाट्सएप चैटिंग करती हैं। काफी लोग, काफी हमारे व्यूवर्स को, सब्सक्राइबर्स को लूट चुके हैं, पैसे ले चुके हैं ये कह करके कि मेरे द्वारा पैसे मांगे जा रहे हैं। तो मैं आप सबको सतर्क कर दूं, हमारे द्वारा कोई पैसा मांगा नहीं जाता है। कोई भी व्यक्ति यदि आपसे पैसे मांगता है, सावधान हो जाएं, वो व्यक्ति फ्रॉड है। मेरी ही आईडी बना करके, मेरा ही फोटो लगा करके बिजनेस अकाउंट चालू कर रखा है। काफी जगह पर जबरदस्त लूट हो रही है, सावधान रहें, ठीक है, वरना आप भी लूटे जाएंगे। किसी से भी आप कांटेक्ट ना करें।
तो करते रहें उपायों को। यदि कोई ऐसी समस्या हो जो आपकी समझ में ना आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछिए अवश्य। जो भी आपकी और भी कोई समस्या है तो उसे भी आप कमेंट बॉक्स में अवश्य ही लिखें। जब मैं कमेंट बॉक्स देखती हूँ तो आज भी जो मैंने वीडियोस अपलोड की है वो वीडियो उन्हीं कमेंट्स में से बनाई है जो आप लोगों ने लिखी थी, जो आपकी प्रॉब्लम्स थी, उन प्रॉब्लम्स को ध्यान में रख करके वीडियो बनाई है मैंने, ठीक है। तो यदि आपको कोई बड़ी प्रॉब्लम है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसे पढ़ूंगी और उसके ऊपर से वीडियो बना करके अपलोड करूंगी, ठीक है। तो करते रहें, खुश रहें और स्वस्थ रहें, अपना पूरा ध्यान रखें, अपना और अपने परिवार का। जय श्री कृष्ण।